हेलो दोस्तों, आप सभी के फिर से TVL Coaching के इस यूट्यूब प्रोग्राम में बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, हमेशा की तरह इस सेशन में जो है हम लोग बिहार ITI 2016 में पूछे गए सभी मैथ के प्रश्न को देखने वाले हैं पूरे डिस्कस के साथ। यानी कि जो भी 2016 में ITI एंट्रेंस एग्जाम हुआ था बिहार में, उसमें जो भी पर, जो क्वेश्चन पूछ लिए गए थे मैथ के एग्जाम में, उन सभी क्वेश्चन को इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो ये भी जो सेशन होने वाला है बिहार ITI एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। तो ये जो वीडियो है आपके एग्जाम के व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसलिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और हाँ दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिएगा, ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक जाएगा और आप आसानी से हमारे हर वीडियो को देख पाइएगा। तो I hope आप समझ गए होंगे। तो जब आप समझ गए हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं बिहार ITI 2016 में जो एग्जाम हुआ था उसमें मैथ के प्रश्न जो थे वो कैसे कैसे पूछे गए थे, यानी किस किस प्रकार के थे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं हमारा first of all first question क्या है। तो आप स्क्रीन पर दोस्तों प्रश्न को देख पा रहे होंगे। तो आपका फर्स्ट नंबर प्रश्न जो है मैथ का, वो बोल रहा है कि एक फुटबॉल प्रतियोगिता में कुल एक सौ तिरपन मैच खेले गए। एक फुटबॉल प्रतियोगिता हुई है जिसमें कुल एक सौ तिरपन मैच खेले गए हैं। उसके बाद प्रत्येक दो टीम ने एक दूसरे के विपरीत एक एक मैच खेला है, एक दूसरे के विपरीत एक मैच खेला है। इस प्रतियोगिता में भाग लेने वाली कुल कितनी टीमें थी? तो कुल टीमों की संख्या यानी कि आपको एन फाइंड आउट करना है यदि आप कॉम्बिनेशन चैप्टर पढ़े हैं इलेवेंथ में तो, यानी कि जब आप इलेवेंथ में पढ़े होंगे तो आपको क्रमचय संचय यानी कि परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन पढ़ाया गया होगा। उसमें जो कॉम्बिनेशन जो चैप्टर है यानी कि संचय जो है उससे रिलेटेड ये प्रश्न है। ओके, तो उसी के फॉर्मूले पर इस प्रश्न को हम लोग को बनाना है। आपको एन का मान निकालना है और जो दे रखा हुआ है कुल प्रतियोगिताओं में जो फुटबॉल मैच खेले गए हैं वो टोटल दे रखा हुआ है एक सौ तिरपन। ओके, तो चलिए हम लोग फर्स्ट ऑफ ऑल इस क्वेश्चन को जो बोल रहा है उसको लिख लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे तो इसमें दिया क्या है आपको, दिया ये है कि जो कुल मैच है टोटल मैच दिया हुआ है, टोटल मैच जो दिया हुआ है वो क्या कितना दिया हुआ है आपका मैच जो दिया हुआ है आपको कितना दिया हुआ है एक सौ तिरपन। ओके, ये टोटल मैचों की संख्या है। अब इसमें जो टीम है वो आपको फाइंड आउट नहीं है, वो आपको दिया नहीं गया है या आपको ज्ञात भी नहीं है। तो टीम जो है आपका नहीं दे रखा हुआ है, तो टीम को मान लीजिए एन, यानी कि यही आपको भी फाइंड आउट करना है, टीम की संख्या ही आपको ज्ञात करना है कि आखिर कितने टीमें थी। ओके, अब उसके बाद जो है आपकी आ, और कुछ तो बोल नहीं रहा है, उसके विपरीत एक एक मैच खेला गया है। ओके, तो जब आप कॉम्बिनेशन को पढ़ाया गया होगा कॉम्बिनेशन चैप्टर, तो कॉम्बिनेशन चैप्टर में जब एक एक को यानी कि एक दूसरे के बीच एक एक मैच खेलना है, तो एक एक मैच खेलना है यानी कि आपको एक कॉम्बिनेशन क्या बैठ रहा है एन सी टू, यानी कि एक एक मैच यानी दो दो मैच हो रहा है और टोटल जो टीमों की संख्या है वो एन है। और ये जो है आपका टोटल मैच हो गया। अब ये टोटल मैच हो गया और ये आपका भी टोटल मैच एक सौ तिरपन दे रखा हुआ है, तो ये भी आपका टोटल मैच, ये टोटल मैच और ये भी टोटल मैच दोनों एक दूसरे के क्या हो गया इजकल टू हो गया, यानी कि बराबर हो गए। अब देखिए, अब ये जो है इस तरह का जब फॉर्मूला बैठता है तो आप क्या यूज करते हैं, इसके, इसके, इसका फॉर्मूला क्या लिख सकते हैं आप, N into N minus one और अपॉन टू, बटा में टू क्यों लिखिएगा आप देखिए ये एक फॉर्मूला होता है, ये जो ऊपर वाला होता है उसको आरोही यानी कि एक एक कम करके लिखा जाता है, तो एन एन माइनस वन यानी कि ये तो एक पद हो गया और दो बार लिखना है। ये आपको जो नीचे दिखा हुआ है, यदि आप कॉम्बिनेशन पढ़े होंगे तो आप आसानी पूर्वक इसको समझ पा रहे होंगे। यहाँ पे जो जितना बार लिखा होगा उतना बार इसको करेंगे। यदि आपको यहाँ पे तीन लिखा रहता तो यहाँ, यहाँ पे एक बार और एक दो बार हो गया, घट गया, और एक बार कितना हो जाता एन माइनस टू हो जाता। उसके बाद एक बार यहाँ पे यदि चार लिखा होता तो चार बार लिखते, एन माइनस थ्री हो जाता, इस तरह लिखते जाते हैं। लेकिन आपको दो बार ही लिखने के लिए बोल रहा है तो इसलिए आप क्या लिखेंगे, एन माइनस वन तक ही लिखेंगे। N into N minus one upon two हो गया। अब इक्वल टू में आपका एक सौ तिरपन है तो एक सौ तिरपन। अब देखिए इसको तिरछा तिरछी गुना कर दीजिए, तो तिरछा तिरछी गुना कीजिएगा तो यहाँ पे दिख रहा है ना, हाँ एक बाद हो जाएगा, हाँ, यहाँ पे n into n equal to n square हो गया और माइनस में n इंटू माइनस वन यानी कि एन हो गया, और उसके बाद जो है ये जो है आपका इधर मल्टीप्लाई होगा, क्या हो गया तीन दूना छः और पंद्रह दूना तीस यानी तीन सौ छः हो गया। अब इस, अब इस तीन सौ छः को इधर लेके आ जाइए। ओके, अब इस तीन सौ छः को इधर जब लेके आएंगे तो आपका द्विघात समीकरण बनेगा, एन स्क्वायर हो गया माइनस में एन हो गया। अब उसके बाद जो है इधर तीन सौ छः आ जाएगा तो माइनस में तीन सौ छः। I hope आपको दिख रहा होगा, थोड़ा सा मार्कर स्लो चल रहा है ना। तीन सौ छः हो गया और बराबर में आपका क्या हो गया, जीरो हो गया। क्या हो गया, बराबर में जीरो हो गया। ओके, अब इसको आगे लेकर चलेंगे तो ये आपका एक द्विघात समीकरण बन गया, और द्विघात समीकरण पे इसको एन, एन का मान निकालना है तो हम लोग क्या कर लेते हैं, इसका अभाज्य गुणनखंड यानी कि दो भागों में तोड़ लेते हैं। यानी कि इस यहाँ पे क्या लिखे हैं कि दोनों को गुना करने पर तीन सौ छः आ जाए और जोड़ने या घटाने पर आपका माइनस वन आए। तो आप अठारह में सत्रह से गुना कीजिएगा तो तीन सौ छः आएगा, तो अठारह और सत्रह ले लेते हैं, एन स्क्वायर हो गया और माइनस में अठारह एन हो गया और प्लस में सत्रह एन ले लीजिए। क्यों? क्योंकि माइनस एन टू में यहाँ पे माइनस और यहाँ पे प्लस है, तो माइनस और प्लस जो जब रहता है तो जो अंक बड़ा होता है उसी का सिंबल होता है। तो जो अंक बड़ा यानी कि अठारह बड़ा है तो उसका सिंबल माइनस हो गया, और बड़े अंक में से छोटे अंक घटा लेंगे तो अठारह में से सत्रह घट जाएगा तो वो आपका क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, यानी कि माइनस एन आ गया। लेकिन अब गुना करने पर क्या तीन सौ छः आ रहा है, तो जब आप गुना कीजिएगा अठारह में सत्रह से, तो आप गुना करके देख लीजिए, अठारह में सत्रह से गुना कीजिएगा तो तीन सौ छः आ जाएगा। तो ओके, तो तीन सौ छः हो गया। अब इसके बाद माइनस में तीन सौ छः है तो माइनस में तीन सौ छः इक्वल टू में जीरो है तो जीरो। ओके, अब यहाँ पे थोड़ा सा इसको नहीं दिख रहा होगा तो इस पर एक बार और चला लेते हैं। ओके, अब देखिए यहाँ पे आपका एन कॉमन होगा तो एन माइनस अठारह हो जाएगा, और यहाँ पे आपका कितना कॉमन हो जाएगा, प्लस में सत्रह कॉमन ले लीजिए तो सत्रह कॉमन लीजिएगा तो एन और माइनस में आपका अठारह हो जाएगा, इक्वल टू में जीरो। अब एक यहाँ पे कितना आ गया, एक एन माइनस अठारह आ गया और एक आ गया एन प्लस सत्रह। अब यहाँ से एन का मान दो गो आ रहा है, क्या आ रहा है, एक अठारह आ रहा है और एक आपका माइनस सत्रह आ रहा है। तो जब एक अठारह आ रहा है और एक माइनस आ रहा है तो जो प्लस वाला रहता है, कभी भी संख्या जो होती है, जो नंबरों की संख्या रहती है वो आपकी हमेशा धनात्मक ही होती है, वो ऋणात्मक थोड़ी होगी। यानी कि आपको दस गो संख्या दिया है तो दस गो संख्या यानी कि दस नंबर, यानी कि एन का मान दस, माइनस में सत्रह थोड़ी होगा संख्या का मान, तो ये माइनस सत्रह असंभव है। आपका संभव कौन सा होगा, अठारह जो है संभव होगा। ऑप्शन देख लेते हैं, ऑप्शन दे रखा हुआ है कि नहीं। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी में जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर दे रखा हुआ है अठारह, इसलिए option number B is correct answer for this question हो जाएगा। तो आई होप आपको ये पूरा क्लियर हो जाएगा, हो गया होगा क्वेश्चन। आपको ये कॉम्बिनेशन चैप्टर से क्वेश्चन दे रखा हुआ था, हमने बोला था कि इलेवेंथ का जो है थोड़ा यानी कि हंड्रेड परसेंट में नाइन्टी परसेंट जो है टेंथ से टेंथ नाइन्थ का रहता है, लेकिन टेन परसेंट जो रहता है मैथ का सिलेबस में वो आपका इलेवेंथ से पूछ लिया जाता है। तो आई होप आप इलेवेंथ का भी थोड़ा सा रिवीजन कर लेंगे। यहाँ पे आपका कॉम्बिनेशन जो है, कॉम्बिनेशन के फॉर्मूले पर ये बैठ रहा था, उसी पे हमको ये आपका द्विघात समीकरण निकला और द्विघात समीकरण से जो है एन का मान निकल गया। इस तरह जो है इस क्वेश्चन का सोल्यूशन था। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। तो दोस्तों यदि अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। अगला क्वेश्चन जो है आपका सिंपल इंटरेस्ट यानी साधारण ब्याज से दे रखा हुआ है। आपका क्या बोल रहा है क्वेश्चन, एक धनराशि पर जो है तीन वर्ष के लिए दस परसेंट वार्षिक दर पर साधारण ब्याज तथा चक्रवृद्धि ब्याज का जो अंतर है वो आपका थर्टी वन दिया हुआ है। तो, तो आपका बोल रहा है तद अनुसार वो राशि कितनी थी, यानी कि आपका मूलधन पूछ रहा है आपको, प्रिंसिपल फाइंड आउट करने के लिए बोल रहा है। तो ये भी क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है एग्जाम के बीच। ये सिंपल इंटरेस्ट और एसआई जो है, सीआई जो है कंपाउंड इंटरेस्ट, इनसे जो है बिलोंग्स करता है, यानी कि ये अंतर वाला क्वेश्चन है, काफ़ी सिंपल है। आपको यदि चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर पूछे, चक्रवृद्धि ब्याज आपको यहाँ पे ये याद रखना है, सिर्फ चक्रवृद्धि ब्याज और डायरेक्ट आप शॉर्ट में लिख लीजिए सी आई और एस आई का अंतर। अंतर का फॉर्मूला वो भी तीन साल वाला के लिए, तीन साल वाला के लिए क्या होता है आपका पी आर स्क्वायर इंटू में आर प्लस तीन सौ और बटा में सौ का क्यूब, क्या होता है सौ का क्यूब। और यदि आपको दो साल वाला पूछेगा तो तीन साल का है, तीन साल का यदि आपका वर्ष दे रखा हुआ होगा तीन साल, तो आप इस फॉर्मूला का यूज कीजिएगा, यानी कि तीन साल का जो अंतर आपको पूछेगा सी आई और एस आई का, तो आप इस फॉर्मूला का यूज कीजिएगा। लेकिन दो साल का यदि पूछेगा आपसे, दो साल का अंतर पूछेगा तो आपको क्या करना है, ये वाला यूज करना है, P into R by hundred का होल स्क्वायर। ओके, ये वाला जो है अंतर का फॉर्मूला है, ये आपका किस साल का, कितने साल का, दो साल के लिए, लेकिन ये तीन साल के लिए। इस पे हम लोग क्वेश्चन कर चुके हैं, ये काफ़ी अब जो है ओल्ड हो चुका है, ये पुराना हो चुका है। इसके पहले हम लोग सेशन में काफ़ी भाई इस प्रकार के क्वेश्चन किए हैं, लेकिन ये तीन साल वाला नहीं किए हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है। ओके, तो आपको अंतर दे रखा हुआ है, कितना दे रखा हुआ है आप देख रहे हो क्वेश्चन में, आपको थर्टी वन जो है अंतर दे रखा हुआ है, इकतीस जो है अंतर दे रखा हुआ है, और P आपको फाइंड आउट करना है, R का वैल्यू दस दे रखा हुआ है, तो आपका दस का स्क्वायर हो जाएगा इंटू में फिर आर का मान रखिएगा दस और प्लस में तीन सौ। ओके, और बट्टा में आपका सौ का क्यूब करना है, यानी कि आपका सौ को तीन बार लिख कर गुना कीजिएगा तो एक पर कितना जीरो हो जाएगा, छः डी जीरो हो जाएगा। ओके, अब देखिए देखिए यहाँ पे, तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे तो यहाँ थर्टी वन और यहाँ पे आपका क्या हो गया, पी इंटू दस का स्क्वायर सौ हो जाएगा हो गया, और इंटू में आपका ये दस और तीन सौ कितना हो जाएगा, तीन सौ दस हो जाएगा, और बाटा में आपका वन पर छः गो जीरो, दो चार छः हो गया। ये दो गो जीरो से दो गो zero cancel out, I hope आपको दिख रहा होगा, दो गो जीरो से दो गो जीरो कैंसिल आउट और एक जीरो से एक जीरो और कैंसिल आउट। अब ये थर्टी वन से ये थर्टी वन कैंसिल आउट, ये तिरछा तिरछी गुना कर दीजिए, यहाँ से आपका पी is equal to आपका क्या आ गया, एक हज़ार जो है आंसर आ गया, और यही क्वेश्चन का आंसर होगा एक हज़ार is the right answer for this question हो जाएगा। चलिए ऑप्शन को देख लेते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी में जो है इस क्वेश्चन का आंसर दे रखा हुआ है एक हज़ार, इसलिए option number C is correct answer for this question हो जाएगा। तो आई होप आपको ये भी क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, थर्ड नंबर क्वेश्चन जो है क्या है। तो दोस्तों यदि अगले प्रश्न को आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे तो थर्ड नंबर जो क्वेश्चन है ये भी इलेवेंथ के चैप्टर से ही थोड़ा सा ये कर रहा है। आपका जो है लॉग का ये क्वेश्चन है, लॉगरिथम जो आप पढ़ रहे होंगे इलेवेंथ में तो आप अच्छी तरह से समझ रहे होंगे। आपको ये जो है क्वेश्चन में दे रखा हुआ है लॉग एक्स से nine by sixteen equal to minus one by two हो तो एक्स का मान क्या होगा। ये भी काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, बेसिक यानी लॉगरिथम जब हम लोग पढ़ते हैं तो वो ये जो है आपका बेसिक लेवल का क्वेश्चन है। आपको दे रखा हुआ है क्या, लॉग एक्स और नाइन बाई सिक्सटीन ये दे रखा हुआ है इक्वल टू आपका माइनस वन बाई टू दे रखा हुआ है, यही दे, दे रखा हुआ है। और आपको फाइंड आउट क्या करना है, एक्स का मान जो है आपका फाइंड आउट करना है, एक्स का मान जो है क्या होगा यही आपको ज्ञात करना है। तो चलिए हम लोग कर लेते हैं। आप जब इसको कीजिएगा तो यहाँ से आप लॉग को कैंसिल आउट कीजिएगा, तो लॉग को कैंसिल आउट कीजिएगा तो ये जो है आपका एक्स यहाँ पे चला जाएगा और इधर आपका नौ बटा सोलह है, नौ बटा सोलह हो गया। अब इस लॉग को कैंसिल आउट कीजिएगा तो ये एक्स यहाँ पे चला जाएगा और ये जो यहाँ पे डिजिट रहेगा वो इसके पावर में चला जाएगा, तो ये आपका माइनस में वन बाई टू हो गया। ओके, अब ये लॉग को आप जब कैंसिल किए तो ये x यहाँ पे आ गया, इधर बराबर के इस साइड आ गया और ये जो यहाँ पे संख्या था वो इसके पावर में हो गया। ओके, ये लॉगरिथम में होता है इस तरह का। इसके बाद यहाँ पे नौ बटा सोलह है, नौ बटा सोलह, और ये जो है आपका माइनस में वन बाई टू। आपको यदि आपको बोला जाता है कि छः के पावर माइनस वन तो आप क्या लिखते हैं, एक बटा छः लिखते हैं। यदि आपको बोला जाएगा कि x के पावर माइनस दो तो आप क्या लिखते हैं, आप वन बाई एक्स के पावर दो लिखते हैं, यानी कि वन अपॉन, यानी कि माइनस का मतलब ही होता है कि उसका उल्टा, उसका अपोजिट। तो ये आपका उसका अपोजिट हो रहा है। इसी तरह हम लोग यहाँ पे भी देख रहे हैं तो यहाँ पे माइनस में वन बाई टू दे रखा हुआ है, इसलिए आपका वन बाई एक्स का पावर क्या हो जाएगा, वन बाई टू हो जाएगा। अब इसको तिरछा तिरछी गुना कीजिएगा तो ये जो है आपका यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा नौ इंटू आपका नौ एक्स का पावर वन बाई टू और बट्टा में आपका क्या हो जाएगा, सोलह हो जाएगा और इक्वल टू में आपका वन हो गया। ओके, अब इधर देखिए तो यहाँ पे सोलह को इधर भेज दीजिए तो यहाँ पे नौ का एक्स के power one by two equal to में आपका इधर ये सोलह मल्टीप्लाई हो जाएगा तो कितना हो जाएगा सोलह, और यहाँ से एक्स को आप निकालिएगा एक्स का मान तो यहाँ पे नौ जो है इधर आकर बाटा में जाएगा, यानी कि एक्स का power one by two equal to सोलह बटा नौ, और ये जो है आपका एक्स का पावर वन बाई टू का वैल्यू सोलह बटा नौ आया, एक्स का पावर वन बाई टू का वैल्यू जब आपका सोलह बटा नौ आया तो ये आप क्या कह सकते हैं, इसको रूट कह सकते हैं, क्योंकि इसका वर्गमूल बोल रहा है। तो ये यहाँ पे इधर रूट है तो इस रूट को हटाने के लिए दोनों तरफ स्क्वायर कर लेते हैं, तो ये दोनों तरफ स्क्वायर कीजिएगा तो एक्स का पावर वन बाई टू और इधर में एक्स स्क्वायर कर दीजिए, और इधर में भी जब स्क्वायर कीजिएगा तो इधर हो तो आप एक्स स्क्वायर कीजिएगा, एल एच एस में जब स्क्वायर कर रहे हैं तो आर एच एस में भी स्क्वायर करना पड़ेगा, नहीं तो वो क्या हो जाएगा, मेथड पे नहीं होगा, वो गलत हो जाएगा। ओके, अब यहाँ पे टू टू कैंसिल आउट हो जाएगा, एक्स का मान जो है यहाँ से कितना आ गया, सोलह का स्क्वायर दो सौ छप्पन, जी हाँ दो दो सौ छप्पन हो गया, और बटा में नौ का स्क्वायर इक्यासी, यानी कि एक्स का मान जो आएगा वो आपका दो सौ छप्पन बटा इक्यासी आएगा, और यही जो है इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को भी समझ गए होंगे। ये लोगरिथम चैप्टर जो था उससे जो है ये क्वेश्चन था, काफ़ी सिंपल था। जब इस तरह का क्वेश्चन आता है तो ये इधर इसको भेज देते हैं और ये कैंसिल आउट हो जाता है और एक्स का पावर में ये इधर वाला बराबर के उस साइड वाला पावर में चला जाता है, तो पावर में चला जाएगा तो उसके बाद जो है कैलकुलेशन करेंगे और कैलकुलेशन करने के बाद जो है आपका सही उत्तर आ जाएगा। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। फोर्थ नंबर जो क्वेश्चन है वो क्या बोल रहा है उसको भी देख लेते हैं। तो दोस्तों फोर्थ नंबर क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। तो फोर्थ नंबर क्वेश्चन जो है ये भी काफी सिंपल क्वेश्चन है, ये सरलीकरण एंड सिंप्लीफिकेशन चैप्टर से दे रखा हुआ है। आपको बोल क्या रहा है कि कोई संख्या जो है 280 से विभाजित करने पर 115 शेषफल देती है, यदि वह संख्या 35 से विभाजित की जाए तो शेषफल क्या होगा। तो हमने सिंप्लीफिकेशन जब चैप्टर पढ़ाया था आपको तो उसमें हमने बताया था कि जो भी शेषफल आएगा, यानी कि जो शेषफल आपको दे रहा है उसी शेषफल में आप भाग कीजिएगा। यानी कि आपको दे रखा हुआ है क्या, आप 280 से जब भाग कर रहे हैं किसी संख्या में तो आपका शेषफल जो दे रहा हुआ है 115 दे रहा हुआ है। तो पूछ रहा है क्या कि 35 से यदि भाग किया जाए, 35 से भाग किया जाए तो आपका शेषफल क्या होगा, यही आपको फाइंड आउट करना है। तो आपको हमने बताया था कि इसमें जो शेषफल बचेगा इसी शेषफल से, शेषफल में इससे भाग कर दीजिएगा। 115 में आप क्या कर दीजिए, 35 से भाग कर दीजिए, 35 से भाग कीजिएगा, पैंतीस दूना सत्तर और पैंतीस तिया सत्तर, एक सौ पाँच हो जाएगा, यानी कि तीन बार में एक सौ पाँच, ओके? तीन बार में 105 और घटाइएगा तो जीरो एक, यानी कि दस जो आएगा यही जो है इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन था, हमने इसके पहले बताया था, काफ़ी बार इस तरह का क्वेश्चन को बताया है कि जब भी आपको शेषफल दे देगा और उस पर भी शेषफल पूछेगा तो आप उसी में डायरेक्ट भाग कर दीजिएगा और जो आएगा शेषफल वही उसका सही उत्तर होगा। तो दस जो है ten is the right answer for this question हो जाएगा। ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर देख रखा हुआ है आपका ऑप्शन बी में इस प्रश्न का सही उत्तर है दस, तो इसलिए option number B is correct answer for this question हो जाएगा। तो आई होप आप इस प्रश्न को समझ गए होंगे, ये जो है सिंप्लीफिकेशन चैप्टर का प्रश्न था। ओके, तो चलिए अगले क्वेश्चन तरह की तरफ बढ़ते हैं। फाइव नंबर क्वेश्चन जो है क्या बोल रहा है आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे, तो बोल रहा है क्या कि x square plus three x plus two, x square plus four x plus three तथा x square minus x minus two का महसा क्या होगा, यानी कि एच सी एफ क्या होगा, ये आपको फाइंड आउट करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये तो द्विघात समीकरण के रूप में दे रखा हुआ है, इसको इसका अभाज्य गुणनखंड करना पड़ेगा, यानी कि अलग अलग टुकड़ों में बांटना पड़ेगा, उसके बाद कंपेयर करना पड़ेगा कि कौन कौन सब में मिल रहा है, जो जो मिलेगा सब में वही जो है इस प्रश्न का एच सी एफ होगा और वही जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर भी होगा। तो आई होप आप हमारी बातों को समझ पा रहे होंगे। तो चलिए फर्स्ट ऑफ ऑल इसका जो है अभाज्य गुणनखंड ज्ञात कर लेते हैं और इसको छोटे छोटे टुकड़ों में विभाजित कर लेते हैं। तो आपको फर्स्ट ऑफ ऑल गुणनखंड जो देखा दे रखा हुआ है फाइव नंबर क्वेश्चन में x square plus three x plus two, okay, और दो नंबर में दे रखा हुआ है x square plus four x plus three और एक दे रखा हुआ है आपका x square minus x minus two, ये दे रखा हुआ है। इसका अभाज्य गुणनखंड पहले हम लोग तो ज्ञात कर लेते हैं। ओके, तो अभाज्य गुणनखंड जब आप इसका ज्ञात कीजिएगा तो इसका क्या दो आ रहा है, तो एक्स स्क्वायर और इसको दो भाग में ऐसा बांटना है कि गुना करने पर दो एक्स स्क्वायर और जोड़ने या घटाने पर आपका थ्री एक्स, तो प्लस में टू एक्स और प्लस में वन एक्स या सिर्फ एक्स लिख लीजिए, वो जो है आपका आपका आ जाएगा। ओके, प्लस में टू, ओके, या इक्वल टू में आपका जीरो हो गया। यहाँ से आपका कॉमन हो जाएगा एक्स इंटू में एक्स प्लस टू इंटू में आपका प्लस में ए वन हो जाएगा यहाँ पे कॉमन, तो वन कॉमन कीजिएगा तो एक्स प्लस टू। ओके, यहाँ से अभाज्य गुणनखंड दो भागों में क्या क्या टूट कर निकला, एक्स प्लस टू एक निकला और एक निकला एक्स प्लस वन, ये दो भाग में बट गया। अब इसको बांट लेते हैं, तो इसको बांटेंगे तो इसी प्रकार जो है इसको भी बांट लेते हैं, इसको पहले ऐसे कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर, यहाँ पे आपका उसी प्रकार का थ्री एक्स प्लस कितना हो जाएगा फोर वन एक्स या, या सिर्फ एक्स। ओके, आप देख सकते हैं इसको दो भाग में ऐसे बांटना है फोर एक्स को कि गुना करने पर थ्री एक्स होगा, तो three x into x equal to three x square और थ्री एक्स और वन एक्स फोर एक्स हो गया। जोड़ने या घटाने पर आना चाहिए फोर एक्स, तो जोड़ने या घटाने पर फोर एक्स आ गया, तो यहाँ से आपका निकल कर आ गया। अब इसका जो है गुणनखंड करेंगे तो एक्स हो गया, यहाँ पे कॉमन हो गया आपका एक्स प्लस थ्री, उसके बाद यहाँ पे कॉमन हो जाएगा one x plus three. Okay, यहाँ से आपका क्या निकल कर आ गया, एक आ गया एक्स प्लस वन और एक आ गया एक्स प्लस थ्री। ओके, अब इसको उसी तरह प्रकार कर लेते हैं, यहाँ पे दिख रहा है ना, इसको जब इसी प्रकार करेंगे तो क्या होगा आपका x minus x square minus x minus two है, तो इस, इसी तरह यहाँ पे एक्स स्क्वायर करेंगे, यहाँ पे टू एक्स स्क्वायर माइनस में आना चाहिए, तो आपका क्या हो जाएगा माइनस एक्स, नहीं माइनस टू एक्स कर लीजिए, माइनस टू एक्स और प्लस में आपका एक्स कर लीजिए, तो गुना कीजिएगा तो माइनस टू एक्स स्क्वायर और जोड़िएगा घटाइएगा तो आपका एक्स आ जाएगा, माइनस में एक्स आ जाएगा, तो इस तरह जो है सही आपका गुणनखंड निकल कर आ जाएगा। तो यहाँ से आपका माइनस टू हो गया। अब यहाँ से आप कॉमन लीजिएगा तो कॉमन लीजिएगा तो क्या कॉमन लीजिएगा, एक्स कॉमन लीजिएगा, एक्स माइनस टू हो जाएगा, और यहाँ पे कॉमन लीजिएगा आपका वन प्लस में वन कीजिए कीजिएगा कॉमन तो एक्स माइनस टू हो जाएगा, दिख रहा है ना। हाँ, उसके बाद यहाँ से आपका जो निकल कर आएगा गुणनखंड आपका क्या निकल कर आएगा, एक्स माइनस टू एक निकल कर निकल कर आएगा और एक्स माइनस वन एक निकल कर आएगा, x plus one sorry x plus one निकल कर आएगा। तो आप देख पा रहे होंगे तो यहाँ पे आपका फर्स्ट गुणनखंड अभाज्य गुणनखंड निकाले तो आपका एक्स प्लस टू और एक्स प्लस वन निकल कर आया। दूसरे वाला में आपका निकल कर आया क्या, एक्स प्लस वन और एक्स प्लस थ्री निकल कर आया। तीसरे वाला में क्या निकल कर आया, एक्स माइनस टू और एक्स प्लस वन आया। तो इस तीनों में आप देख रहे होंगे तो एक्स प्लस वन इसमें भी है, एक्स प्लस वन इसमें भी है, इसमें भी है, सॉरी यहाँ पे इसमें भी है और एक्स प्लस वन इसमें भी है। यहाँ पे एक्स माइनस टू है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, यानी कि सिर्फ एक्स प्लस वन जो है इस तीनों के गुणनखंड में मिल रहा है, इसलिए एच सी एफ जो है आपका क्या निकल कर आएगा, एक्स प्लस वन, और यही जो है इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। ऑप्शन की बात कर लेते हैं तो ऑप्शन जो है आपका यहाँ पे दे रखा हुआ है एक्स प्लस वन जो है सी नंबर ऑप्शन में दे रखा हुआ है, इसलिए option number C is correct answer for this question हो जाएगा। ये भी क्वेश्चन काफ़ी सिंपल था, ये सिर्फ हम लोग को इसका अभाज्य गुणनखंड के रूप में तोड़ना था और तोड़ने के बाद जो है इसको जो है छोटे छोटे भाग में तोड़ने के बाद कंपेयर करना था कि कौन कौन मिल रहा है, जो मिल रहा है वो इसका प्रश्न का सही उत्तर हो गया, एच सी एफ हो गया। हमने पहले ही एच सी एफ बता दिया है कि एच सी एफ आखिर होता है क्या है, जो तीनों में कॉमन होगा वो आपका एच सी एफ होगा, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर इसका जो है शॉर्ट नेम फुल नेम होता है। तो आई होप आप इस प्रश्न को समझ गए होंगे। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ लेते हैं। अगला प्रश्न जो है आपका सिक्स नंबर क्वेश्चन जो है काफ़ी सिंपल है, इसको भी हम लोग देख लेते हैं। तो दोस्तों सिक्स नंबर क्वेश्चन जो है आपका क्या बोल रहा है कि fifty x square fifty x square minus two के गुणनखंड है, आपको ये ज्ञात करना है, यानी कि पचास एक्स स्क्वायर माइनस टू का अभाज्य गुणनखंड जो है पूछ रहा है, इसी का अभाज्य गुणनखंड जो है क्या है ये आपको ज्ञात करना है। तो आप यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, सिर्फ एक कॉमन ले सकते हैं, दो कॉमन लीजिएगा तो जब दो कॉमन लीजिएगा तो आपका क्या आ जाएगा पच्चीस एक्स स्क्वायर और माइनस में आपका वन। ओके, अब ये पच्चीस एक्स स्क्वायर माइनस में वन आया तो यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, इस दो को बाहर ही रहने दे दीजिए और यहाँ पे आप इस पच्चीस एक्स स्क्वायर माइनस वन को देख रहे होंगे तो इसको आप क्या लिख सकते हैं, पाँच एक्स का स्क्वायर और माइनस में वन का स्क्वायर लिख सकते हैं, इन दोनों को लिख सकते हैं कि नहीं। और ये जो है आपका A square minus B square के फॉर्मूले में बढ़ जाएगा तो आपका क्या हो जाएगा, ए प्लस बी इंटू में ए माइनस बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ए प्लस बी इंटू में ए माइनस बी। तो इसी पे हम इसको तोड़ लेते हैं तो आपका क्या हो जाएगा, आप फाइव एक्स का होल स्क्वायर कर लीजिए माइनस में वन का होल स्क्वायर कर लीजिए। ओके, अब जब इतना कर लीजिएगा तो इसके बाद आप यहाँ पे देखिए टू इंटू में यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, एक बार जोड़ दीजिए फाइव एक्स प्लस वन और एक बार घटा दीजिए फाइव एक्स माइनस वन, हो गया हो गया। और देख लेते हैं कि ऑप्शन यहाँ पे दे रखा हुआ है या फिर इसके आगे भी बढ़ाया हुआ है। तो ऑप्शन जो है आपका यहाँ पे दे रखा हुआ है, क्या दे रखा हुआ है आपका, मल्टीप्लाई किया है ना, फाइव नहीं मल्टीप्लाई नहीं किया है। ऑप्शन नंबर बी में जो है सेम टू सेम यही दे रखा हुआ है, सिर्फ यहाँ पे आपका ब्रैकेट हटा दिया है। तो टू इंटू आप इसको इस तरह भी लिख सकते हैं, five x plus one into में फाइव एक्स माइनस वन, यही जो है आपका सही उत्तर है। यानी कि इस ब्रैकेट बड़े बड़े ब्रैकेट को हटा दिया है, ये इतना लिखिए या इतना लिखिए, बात एक ही हुआ। ऑप्शन नंबर सी में, सॉरी ऑप्शन नंबर बी में इसका आंसर दे रखा हुआ है, इसलिए option number B is correct answer for this question हो जाएगा। काफी सिंपल क्वेश्चन था, यहाँ पे हम लोग दो कॉमन ले लिए। उसके बाद देख रहे हैं कि ये पाँच का स्क्वायर हो गया, ये वन का स्क्वायर हो गया, यानी कि A square minus B square के फॉर्म में बैठ रहा है। तो A square minus B square का फॉर्मूले में क्या होता है कि एक बार जोड़ देते हैं और एक बार घटा लेते हैं, तो उसी प्रकार एक बार जोड़ दिया एक बार घटा लिया और दो यहाँ पे कॉमन था तो इसी प्रकार यहाँ तक हो गया और यही आपका अभाज्य गुणनखंड हो गया, यानी कि अभाज्य दो टुकड़े छोटे छोटे टुकड़े में बांटा बट गया, तो यही जो है इस प्रश्न का सही उत्तर हो गया। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को भी समझ गए होंगे। तो चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ लेते हैं। तो दोस्तों यदि अगले प्रश्न की तरफ बढ़ा जाए तो अगला प्रश्न जो है वर्क एंड टाइम का है, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ये थोड़ा सा आप इसको डीप भी समझ सकते हैं या आप जो इसको हार्ड भी लेवल का भी क्वेश्चन को कह सकते हैं, क्योंकि थोड़ा सा ये हार्ड लेवल का ही है, लेकिन जो है काफ़ी आसान है यदि आप समझ पाते हैं तो। ओके, तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग इसको देख लेते हैं। आपका क्या बोल रहा है क्वेश्चन, आपका क्वेश्चन बोल रहा है कि यदि छः पुरुष आठ लड़के किसी कार्य को दस दिन में पूरा कर सकते हैं तथा छब्बीस पुरुष और अड़तालीस लड़के उसी कार्य को दो दिनों में पूरा कर सकते हैं, तो आपका पंद्रह पुरुष और बीस लड़के मिलकर उस कार्य को कितने दिनों में या कितने समय में पूरा करेंगे। तो काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, यानी कि थोड़ा सा ये आपको डीप लग रहा होगा लेकिन आसान है यदि आप समझ पाते हैं तो। आपको फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको दे रखा हुआ है क्या कि छः लड़ छः पुरुष, यानी कि छः पुरुष बोल रहा है तो छः मैन लिख दीजिए और आप मैन बोल लीजिए, इसको ए मान लेते हैं, और आठ लड़का आठ बॉय इस पूरे कार्य को कितना दिन में करते हैं, दस दिन में। ओके, वर्क एंड टाइम में हमने इस तरह आपको पढ़ाया हुआ है, यदि आप उस सेशन को नहीं देखे हैं तो ये आपकी गलती है, आप अभी से भी जाकर उस सेशन को देख सकते हैं। उसके बाद बोल रहा है कि छब्बीस पुरुष और अड़तालीस लड़के, और अड़तालीस लड़के 48 जो है बॉय, दो ये मिलकर कितने दिन में करते हैं इस कार्य को, दो दिन में करते हैं। तो यहाँ से फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग क्या कर लेंगे, मैन और बॉय यानी कि पुरुष और लड़का जो है उसको इक्वल कर लेंगे कि कितने पुरुष के बराबर कितने मैन है या फिर कितने मैन के कार्य की क्षमता के बराबर कितने पुरुष है, कितने लड़के हैं, सॉरी कितने लड़के हैं, ओके। यानी कि लड़कों की संख्या और जो है पुरुषों की संख्या मतलब कि कार्य क्षमता के हिसाब से कितने कितने के बराबर है उसको पहले हम लोग फाइंड आउट कर लेते हैं। तो यहाँ से आप देखिएगा तो आपका कार्य क्षमता निकल के आ जाएगा दस छक साठ, साठ जो है आपका यहाँ पे मैन हो गया, साठ मैन हो गया और यहाँ पे आपका हो गया दस अट्ठे अस्सी बॉय, इधर आपका हो गया छब्बीस दूना बावन, शायद बावन, हाँ बावन मैन और यहाँ पे अड़तालीस दूना छियानवे बॉय। और बॉय को एक तरफ मैन को एक तरफ, एम को इधर ला देते हैं, साठ मैन माइनस बावन बॉय, सॉरी बावन मैन इक्वल टू यहाँ पे इधर चला जाएगा 96 है बॉय और इधर ये आपका 80 आएगा तो क्या हो जाएगा माइनस में 80 बॉय हो गया, ओके। अब यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे आपका इधर माइनस होगा तो आठ एम हो गया इक्वल टू में इधर कितना हो गया सोलह बॉय। अब सोलह बॉय आप इसको कैंसिल आउट कीजिएगा तो यहाँ पे दो चौका आठ और चार चौका सोलह, दो दूना चार, यानी कि आपका इधर निकल कर क्या आया एम बराबर, इधर सिर्फ एम बचा और इधर क्या हो गया आपका टू बी बचा है। यानी कि आपका कार्य क्षमता जो निकल कर आया वो आपका क्या आया कि एक आदमी जितना कार्य करता है वो दो गो लड़के के कार्य के बराबर कार्य करता है। यानी कि दो गो लड़का जितना कार्य करता है जितना समय में, उतना ही समय में एक आदमी कार्य करता है। यानी कि जो है लड़का से मैन का पावर जो है दोगुना है, कार्य क्षमता दोगुना है। तो आपको यहाँ पे ये तो मालूम हो गया। तो जब ये मालूम हो गया तो आपका 90% क्वेश्चन का आंसर सॉल्व सॉल्यूशन जो है हो गया। अब लास्ट में आपसे पूछ क्या रहा है, लास्ट में आप देखिए क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है कि 15 पुरुष, आपसे पूछ क्या रहा है 15 पुरुष, आपसे यहाँ पे दिख रहा है ना पंद्रह पुरुष, तो पंद्रह मैन और आपसे प्लस में क्या पूछ रहा है बीस लड़के, प्लस में बीस गो जो है लड़का। तो बीस गो लड़का मतलब कि क्या, बीस गो लड़का मतलब कि बॉय, बीस गो बॉय, ओके। ये जो है कितने दिनों में ये कार्य पूरा करेंगे, तो आप यहाँ पे पंद्रह मैन लिख दिए। तो सबसे पहले इसको एक के फॉर्म में ला लेते हैं, यानी कि जो है आपका मैन को बॉय के फॉर्म में ला लेते हैं। तो मैन जो है आपका दो गो बॉय के बराबर है, तो पंद्रह मैन मतलब कि पंद्रह दूना तीस, तीस गो आपका बॉय और प्लस में बीस गो बॉय, आई होप कि आप समझ पा रहे होंगे। हाई पंद्रह गो एम जो है, ये जो है आपका एम जो है दो गो बॉय के बराबर है, इसलिए हम इस पंद्रह गो पुरुष के जगह पर हम लोग क्या कर दिए, तीस गो बॉय कर दीजिए दिए। तो ये क्या है, सिंपल है, ये वही तो बात है। यानी कि जब एक गो पुरुष के बराबर दो गो लड़का काम कर रहा है तो यहाँ पे वही हम काम कर दिए कि पंद्रह गो पुरुष है, इसलिए पंद्रह के पुरुष के जगह पर हम लोग क्या कर दीजिए, तीस गो बॉय कर दिए। क्योंकि जब तक हम लोग एक एक गो चर में नहीं लेकर आएंगे, एक गो चर में नहीं लेकर आएंगे, तब तक जो है क्वेश्चन आपका सॉल्व नहीं हो पाएगा, उसका आंसर नहीं फाइंड आउट होगा। तो यहाँ पे आपका तीस गो बॉय और बीस गो बॉय आपका क्या हो गया, पचास गो बॉय, पचास गो बॉय हो गया। तो ये पचास गो बॉय जो है कितना दिनों में कर रहा है, अब यहाँ से आप दिन से गुना कर दीजिएगा तो ये जो है इसका कार्य क्षमता हो जाएगा। और ये क्षमता किसके बराबर होगा, किसी भी के भी बराबर होगा, या इसके बराबर कर दीजिए या फिर इसके बराबर कर दीजिए, दोनों के बराबर हो सकता है। तो आप क्या कर दीजिए, पहले ये छोटा सा है इसलिए इसी के बराबर कर दीजिए। तो छः एम प्लस आठ बी दस दिन में कर रहा है, तो छः एम के जगह पर आप क्या कर सकते हैं, बारह गो बी लिख सकते हैं कि नहीं, बारह गो बी, और यहाँ पे आपका आठ बी है तो आठ बी हो गया। अब ये पूरा क्या है, दस दिन में कर रहे हैं तो दस दिन हो गया गुना में। अब ये भी कार्य क्षमता और ये भी कार्य क्षमता दोनों एक दूसरे के बराबर, और वो भी किसके, बॉय के कार्य क्षमता के, न कि मैन के। यदि आपका यहाँ पे मैन रहता और यहाँ पे बॉय होता तो ये इक्वल टू नहीं होता, बराबर नहीं हो पाता। क्यों? क्योंकि आप यहाँ पे बात कर रहे हैं बॉय का और उसके बराबर कर लेते हैं मैन, तो ये तो जो है गलत है ना। तो यहाँ पे भी बॉय का कार्य क्षमता हो गया और यहाँ पे भी बॉय का कार्य क्षमता, दोनों एक दूसरे के इक्वल हो गए। जब दोनों एक दूसरे के इक्वल हो गए तो आप यहाँ से इसको फाइंड आउट कर सकते हैं। यहाँ पे आपका पचास बी हो गया, गुना में डी हो गया आपका, यही डी जो है दिन जो है दिन को डी माने हैं और यही जो है आपको फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बारह और आठ बीस बी, तो बीस बी गुना में आपका दस। अब यहाँ पे देख सकते हैं आप ये कैंसिल आउट होएगा दस से पाँच बार में पचास, पाँच बार में पचास, तो यहाँ से आपका क्या निकल कर आएगा, यहाँ से आप डी इस इधर ही छोड़ दीजिए और ये पाँच बी जो है गुना में है, इधर आ जाएगा तो भाग में आ जाएगा, तो इधर आपका बीस बी है और भाग में कितना आ गया पाँच बी, तो पाँच बी आपका भाग में आ गया, तो ये भाग कर दिया जाएगा तो ये बी से बी कैंसिल, पाँच चौका बीस, यानी कि चार दिन में जो है आपका ये पचास गो बॉय मिलकर कार्य करेगा। या फिर आपका जो लास्ट स्टेप में पूछ रहा है क्वेश्चन में, क्या पूछ रहा है आपका, पंद्रह गो पुरुष और बीस गो लड़का मिलकर कार्य करेगा। तो काफ़ी सिंपल क्वेश्चन था, सिर्फ आपको समझने की बात है, नहीं समझ में आया एक बार और समझा देते हैं। देखिए आपका फर्स्ट ऑफ ऑल क्वेश्चन दे रखा हुआ था कि छः गो पुरुष, छः गो पुरुष और दो आठ गो लड़का जो है दस दिन में कार्य कर सकता है और छब्बीस गो पुरुष अड़तालीस गो बॉय यानी अड़तालीस गो लड़का दो दिन में कार्य कर सकता है। तो ये भी आपका कार्य क्षमता और ये भी आपका कार्य क्षमता, यानी कि जब आदमी में उसके कार्य दस दिनों की संख्या से गुना कर दीजिएगा तो वो आपका कार्य क्षमता हो गया, और फिर वहाँ पे भी आदमी में उसके दिनों की संख्या से गुना कर दीजिएगा तो वो भी आपका कार्य क्षमता, ये भी कार्य क्षमता, ये भी कार्य क्षमता, दोनों एक दूसरे के इक्वल। अब जब दोनों एक दूसरे के इक्वल किए तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे आपका इधर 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 आप गुना कर दीजिए, दस से तो साठ, यहाँ पे दस से अस्सी, यहाँ पे आपका छः बावन हो गया, यहाँ पे आपका छियानवे हो गया। इधर आपका साठ एम था और इधर आप इस बावन एम को लेकर आ गए और इधर आपको अस्सी एम माइनस में इधर लेकर आ चले गए, नाइन्टी सिक्स पहले से था, बी तो नाइन्टी सिक्स बी था। अब यहाँ से आप माइनस किए तो यहाँ पे आठ एम बचा और इधर में इक्वल टू में नाइन्टी सिक्स में से एटी बी निकल जाएगा तो सिक्सटीन सिक्सटीन जो है आपका बी बचेगा। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एम बराबर दो गो बी निकल कर आया, इसको आप कैंसिल आउट किए तो एम बराबर दो गो बी, यानी कि जो क्षमता है वो एक आदमी जो इतना कर रहा है उसके बराबर जो है दो गो लड़का मिलकर कार्य कर रहा है, यानी कि दो गो लड़का जितना कार्य कर रहा है उसके बराबर सिर्फ और सिर्फ एक लड़का मिलकर कार्य कर रहा है, यानी कि एक आदमी, सॉरी एक आदमी कार्य कर रहा है, यानी कि एक आदमी के बराबर दो गो लड़का है। तो यहाँ से आपको तो मालूम चल गया कि एम आपका कितना आदमी के, लड़का के बराबर है, दो गो लड़का के बराबर है, तो टू भी हो गया। अब यहाँ से मालूम चल गया आपको फाइंड आउट क्या करने के लिए बोल रहा था कि पंद्रह गो जो है पुरुष और बीस गो लड़का मिलकर उस कार्य को कितना करेगा, कितना देर में करेगा। तो आप पहले इसको एक ही जो है चर में या अचर में इसको चेंज कर दीजिए, यानी कि आपको बॉय है तो बॉय में ही इसको चेंज कर दीजिए। तो बॉय में या फिर आप जो है मैन है तो मैन में भी सिर्फ चेंज करके बना सकते हैं। तो यहाँ पे सिर्फ बॉय में चेंज कर लीजिए। तो बॉय में चेंज कीजिएगा तो मैन एक गो मैन के बराबर दो गो बॉय, तो इसलिए पंद्रह गो है मैन, तो पंद्रह दूना तीस गो बॉय, तो तीस गो बॉय और बीस गो बॉय, पचास गो बॉय, और पचास गो बॉय में दिन से गुना कर दीजिएगा तो ये बॉय का कार्य क्षमता यानी कि लड़का का काम है कार्य क्षमता निकल जाएगा। और ये पूरा किसके बराबर है, ये पंद्रह गो पुरुष और बीस गो लड़का के बराबर है। तो ये आपका क्षमता हो गया। और ये भी आपका पहले वाला लीजिए या बाद में वाला लीजिए, इसको भी यहाँ पे हम लिख सकते थे, कोई ये नहीं था। ओके, तो यहाँ पे हम इसको ही लिए क्योंकि ये थोड़ा सा छोटा था, सिंपल था। ओके, तो ये बारह बी और आठ बी ले लिए, क्यों बारह बी कहाँ से आया, ये छः गो एम के जगह पर, यानी कि छः गो पुरुष के जगह पर आप कितना लिए, दो गो आपका लड़का जो है कार्य क्षमता है। तो जब छः दूना छः गो पुरुष है तो छः दूना बारह गो लड़का हो गया, तो बारह गो लड़का और प्लस में आठ गो लड़का, तो बारह आठ बीस और गुना में दिन से गुना कर दीजिएगा तो ये भी आपका कार्य क्षमता है। जब ये भी कार्य क्षमता और ये भी कार्य क्षमता दोनों एक दूसरे के इक्वल। और आपको फाइंड आउट क्या करना है, इस डी का, यानी कि इस डी का मान फाइंड आउट करना है, तो इस डी का मान मान फाइंड आउट करना है तो आप कैलकुलेट कीजिएगा, इसको सॉल्व कीजिएगा तो आपका चार दिन जो है इस प्रश्न का सही उत्तर के रूप में निकल कर आएगा और यही जो है इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे, क्योंकि इस क्वेश्चन जो था आपका वर्क एंड टाइम का था, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन था आपके एग्जाम के भी से। ये वर्क एंड टाइम के प्रश्न से एक या दो प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं, इसलिए आपका चार नंबर पक्का करना है तो सही से इसको देख लीजिएगा। इसी टाइप का, इसी तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है, यानी कि जो बेसिक लेवल का होता है वो वर्क एंड टाइम से नहीं पूछा जाता है, थोड़ा सा हार्ड यानी डीप लेवल का पूछा जाता है। तो ये थोड़ा सा डीप था लेकिन आसान था, यदि आप आसान ही से समझ पाए होंगे तो। यदि अभी भी नहीं समझ पाए हैं पॉज कीजिए, बैक कीजिए वीडियो को और देखिए। ओके, काफ़ी सिंपल है प्रश्न। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हम अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न जो है आपका स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे।
तो यदि अगला प्रश्न की तरफ बढ़ा है तो अगला प्रश्न नाइन्थ नंबर क्वेश्चन जो है आपका बोल रहा है क्या, ये एलिगेशन चैप्टर से है, जो मिश्रण का जो मिश्रण जो होता है उससे रिलेटेड है। एलिगेशन जो चैप्टर हम लोग पढ़ते हैं मैथ में उससे रिलेटेड ये प्रश्न है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसको भी हम लोग देख लेते हैं। आपका बोल क्या रहा है कि 50 परसेंट अल्कोहल की मात्रा वाले 9 ग्राम लोशन में कितने ग्राम पानी मिलाया जाए कि लोशन में अल्कोहल की मात्रा जो है 30 परसेंट हो जाए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग 9 ग्राम लोशन में अल्कोहल की मात्रा देख लेते हैं वो कितना है। तो 9 ग्राम लोशन, लोशन में आपका 50 परसेंट बोल रहा है, तो 9 ग्राम आपका अल्कोहल, 9 ग्राम लोशन में लोशन में अल्कोहल जो है आपका कितना हो जाएगा ये आपको ज्ञात कर ज्ञात कर लेते हैं। तो 9 ग्राम में 50 परसेंट है तो 50 परसेंट पचास बटा सौ, और यहाँ से पचास गुना सौ, यहाँ पे 9 से दो कैंसिल आउट होगा साढ़े चार बार में, यानी कि साढ़े चार ग्राम जो है आपका यहाँ पे निकल कर आ गया। अब इसके बाद जो है हम लोग क्या कर लेते हैं कि यदि पानी मिलाते हैं तो पानी यदि यदि पानी मिलाने के बाद पानी मिलाने के बाद जो है पानी मिलाने के बाद लोशन जो है एक ग्राम बचता है, यानी कि लोशन जो है एक ग्राम ग्राम है, तो आप क्या कर लेते हैं यहाँ पे आपका एक्स थर्टी बाई हंड्रेड, क्यों? क्योंकि तीस परसेंट की बात कर रहा है तो इसलिए आपका लोशन जो है आपका तीस एक्स मान लीजिए और एक्स में थर्टी परसेंट बराबर आपका क्या आ गया, आपको पचास परसेंट अल्कोहल के बराबर कर रहा है, यानी कि साढ़े चार के बराबर, तो साढ़े चार आपका हो गया। उसके बाद इसको कैंसिल आउट कीजिएगा, यहाँ पे दस कर दीजिए, इसको दशमलव को कैंसिल आउट कर लीजिए, ये आपका जीरो से जीरो कैंसिल, दस से दस कैंसिल, ये आपका तीन से पैंतालीस कैंसिल पंद्रह बार में, यानी कि यहाँ से आपका एक्स का मान जो है आपका पंद्रह आया, पंद्रह ग्राम आया। और ये क्या आया आपका टोटल लोशन का आया, टोटल जो है आपका लोशन आया, सॉरी यहाँ पे लोशन, तो टोटल लोशन का जो है आपका पानी मिलाने के बाद जितना भी पानी मिलाया जा रहा है उसके बाद जो है लोशन निकल कर आया पंद्रह ग्राम, यानी कि टोटल आपका पंद्रह ग्राम लोशन आ रहा है। अब पहले कितना था आपका नौ ग्राम, तो आपको पूछ क्या रहा है कि पानी आप कितना मिला है, तो आप पंद्रह में से माइनस कर लीजिएगा नौ, तो छः ग्राम जो है ये आपका पानी मिलाया गया है, यानी कि ये जो है आपका सही उत्तर है और छः ग्राम ही इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। तो आई होप आप इस प्रश्न को समझ गए होंगे, नहीं समझे हैं एक बार और समझ लेते हैं। ये नौ ग्राम लोशन में आपका एल्कोहल आपको कितना कर रहा है ये आप देख लेते हैं प्रश्न में, तो देखते हैं, देखते देख देख रहे होंगे प्रश्न में, तो आपका पचास परसेंट पूछ रहा बोल रहा है, तो यानी कि नौ ग्राम लोशन में एल्कोहल जो है पचास परसेंट है, नौ गुने पचास बटा सौ तो साढ़े चार ग्राम हो गया। अब जो है यदि पानी मिलाने के बाद जो है लोशन एक ग्राम बच रहा है तो आप पानी किस प्रकार मिला रहे हैं, एल्कोहल में थर्टी परसेंट यानी कि एक्स का थर्टी परसेंट यानी तीस बटा सौ इक्वल टू आपका साढ़े चार, यानी कि जो एल्कोहल फिफ्टी परसेंट है उसके बराबर, तो साढ़े चार यानी कि साढ़े चार के बराबर, इसको कैलकुलेट कीजिए तो यहाँ से आपका एक्स का मान पंद्रह ग्राम आ गया। ये क्या आया, टोटल लोशन आया। क्या टोटल लोशन आया, वो पानी मिलाने के बाद, वो भी कितना थर्टी परसेंट बाई तीस परसेंट यानी कि तीस बटा सौ। तो यहाँ से आपका एक्स इक्वल टू पंद्रह ग्राम आ गया जब, तो पंद्रह ग्राम ये तो टोटल लोशन का मान आया, लेकिन पहले लोशन कितना था नौ ग्राम, और नौ ग्राम से डायरेक्ट आपका पंद्रह ग्राम हो गया। तो जो आप पानी मिला है वही ना बढ़ा होगा, तो पंद्रह में से नौ घटा लीजिए, आपका छः जो है छः ग्राम जो है सही उत्तर होगा, पानी का मान होगा। ऑप्शन देख लेते हैं, तो ऑप्शन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, ऑप्शन जो है आपका छः नंबर, छः ग्राम जो है ऑप्शन नंबर सी में दे रखा हुआ है, इसलिए option number C is correct answer for this question हो जाएगा। तो I hope आप इस प्रश्न को समझ गए होंगे। तो चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ लेते हैं। ओके, तो दोस्तों यदि अगले प्रश्न की बात किया जाए तो अगला प्रश्न टेंथ नंबर और इस और इस सेशन का जो है लास्ट नंबर क्वेश्चन है, और ये भी क्वेश्चन जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है, वर्क एंड टाइम का ही क्वेश्चन है। तो आप देख पा रहे होंगे कि ये 2016 का इंट्रेंस एग्जाम जो हुआ था इसमें दो क्वेश्चन जो है वर्क एंड टाइम का ही आ गया, लेकिन हमने क्या बोला था कि दो या एक, तो एक एक तो पहले आ चुका है और एक और क्वेश्चन आ गया, आप और आप जो है स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। ये क्वेश्चन जो है काफ़ी सिंपल है, ये जो है उतना हार्ड नहीं है जितना हार्ड इसके पहले वाला वर्क एंड टाइम का था। ओके, तो I hope आप इस क्वेश्चन को भी जो है विस्तार से और कॉन्सेंट्रेट होकर देखिएगा। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि जो किसी कार्य को किसी कार्य को जो है ए जो है बारह दिन में करता है, बी पंद्रह दिन में करता है, कर सकता है। यदि ए ने अकेले छः दिन कार्य किया तब और तब शेष बचे हुए कार्य को ए और बी ने मिलकर पूरा किया तो, तो कार्य को पूर्ण होने में कितना समय लगेगा वो आपको फाइंड आउट करना है। काफ़ी सिंपल है। चलिए फर्स्ट ऑफ ऑल इस जो बोल रहा है वो लिख लेते हैं। ए करता है बारह दिन में, ए बारह दिन में, बी करता है आपका पंद्रह दिन में, ये दे रखा हुआ है। अब यहाँ पे एक कंडीशन दे रखा हुआ है क्या कि ए जो है पहले से ही छह दिन कर लिया है, तो ए जो है पूर्ण पूरे कार्य को बारह दिन में कर रहा है, लेकिन ये जब छह दिन कर लेगा तो आधा कार्य कर लेगा। क्यों? क्योंकि आप यहाँ से देख सकते हैं कि ए जो है इस पूरे कार्य को बारह दिन में कर रहा है, पूरे कार्य को ए अकेले बारह दिन में कर रहा है, तो ये अकेले छह दिन तक करेगा तो वन बाई टू यानी कि आधा कार्य को तो कर लेगा ना जी। तो ए वो कार्य में से वन बाई टू कार्य ए कर लिया तो कितना बच गया, बच क्या किया, वन में से वन बाई टू घटाइएगा तो वन बाई टू बचा। अब ये बचा हुआ कार्य हुआ, अब ये बच गया। अब जो है ए और बी उस कार्य को मिलकर कितने दिन में करेंगे, छः दिन करने के बाद, ए के छः दिन करने के बाद ए और बी दोनों मिलकर उस कार्य को अब पूरे करने में कितना समय लगाएंगे ये, और उसके बाद पूर्ण समय आपसे पूछ रहा है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अब आधे कार्य निकल गया, एक कार्य कर लिया आधा, तो जब आधा एक कार्य कर लिया तो अब बी और ए मिलकर कितना आधे काम को करने में समय लेते हैं उसको निकाल लेते हैं। तो अब जो है आपका यहाँ से आप निकालिएगा तो एक्स बटा बारह ए कार्य करता है, एक्स बटा बी कितना कार्य कर रहा है, पंद्रह दिन में कर रहा है। और कितना कार्य करना है, वन बाई टू, एक कार्य नहीं वन बाई टू यानी कि आधा कार्य करना है। तो यहाँ से आप देखिएगा तो बारह पंद्रह का लघुत्तम साठ, बारह चौ बारह पचास साठ तो फाइव एक्स, पंद्रह चौका साठ तो फोर एक्स इक्वल टू आपका वन बाई टू। यहाँ से आपका निकल गया, यहाँ पे साठ जो है कैंसिल आउट होगा तीस बार में, तो इधर मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पे फोर एक्स फाइव एक्स आपका कितना हो जाएगा, नाइन एक्स हो जाएगा, और नाइन एक्स इक्वल टू आपका इधर ये थर्टी हो गया, थर्टी हो गया। अब यहाँ से आप देख पा रहे होंगे ये एक्स बराबर आपका क्या आ गया, थर्टी बाई आपका नाइन, ये कैंसिल आउट कर दीजिएगा तो तीन का नौ और दस तीन तीस, दस बटा तीन आया। ओके, अब ये दस बटा तीन आया तो दस बटा तीन को आप पूर्णांक में लिखिएगा तो कितना लिख सकते हैं, तितरी का नौ पूर्णांक, तितरी का नौ यानी तीन पूर्णांक एक बटा तीन लिख सकते हैं, तो तीन पूर्णांक एक बटा तीन लिख लीजिए। ओके, तीन पूर्णांक एक बटा तीन आपको दिख रहा है, हाँ दिख रहा है। अब देखिए अब बोल रहा है क्या, ये जो है आपका ए और बी का आधे कार्य को करने में समय है, यानी कि तीन दिन जो है वन बाई थ्री दिन जो है आपका लग रहा है आधे कार्य को ए और बी का मिलकर करने में, लेकिन पहले जो है छह दिन ए कर चुका है, तो पूर्ण समय पूछ रहा है, तो पूर्ण समय जो है आपका क्या हो जाएगा, पूर्ण समय बराबर पूर्ण समय यानी कि पूरा टाइम जो है आपका क्या निकल आएगा। पहले जो है ए छः दिन कर लिया है, छः दिन पहले कर लिया है ए, तो जब छः दिन पहले कर लिया ए, आप प्लस में आपका है थ्री थ्री पूर्णांक वन बाई थ्री जोड़ लीजिए, तो इसको भिन्न के रूप में जोड़ते हैं तो छः व तीन नौ, नौ पूर्णांक वन बाई थ्री। ये आपको याद होगा, हमने भिन्न जो है सिंप्लीफिकेशन में पढ़ा रहे थे तो हम बता रहे थे कि जब पूर्णांक में रहेगा तो ये पूर्णांक को ये डायरेक्ट डायरेक्ट इसको जोड़ लेते हैं, और वन बाई थ्री रहता है तो वन बाई थ्री कर लेते हैं। आप इसको सिंपल में भी करके जोड़ सकते हैं, आपका नौ पूर्णांक वन बाई थ्री ही आएगा इस प्रश्न का सही उत्तर। ओके, तो ये जो है नौ पूर्णांक one by three the right answer for this question हो जाएगा। तो ये जो था ये सबसे लास्ट वाला क्वेश्चन था इस सेशन का, टेंथ नंबर क्वेश्चन था। ये पार्ट वन हो है दो हज़ार सोलह इंटर एग्जाम के मैथ के प्रश्न का। इसके बाद पार्ट टू आएगा, इसी तरह पाँच गो पार्ट आएगा, जिस तरह हम दो हज़ार सत्रह में किए थे उसी तरह दो हज़ार सोलह सोलह के भी मैथ के प्रश्न को कर रहे हैं। ओके, तो आई होप आज आप जो है इस पूरे पार्ट को देखिएगा, यानी कि इसके बाद भी जो आएगा वो भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न हो गया। यानी कि देखिए प्रैक्टिस सेट का मतलब क्या है, जो भी प्रश्न आया है उसका सॉल्यूशन आप देख रहे हैं तो आप देख कर अनुमान लगा सकते हैं कि आप में जो है कॉन्सेप्ट कितना क्लियर हो रहा है, आपको आपका जो है मैथ का जो है कॉन्सेप्ट कितना जो है स्ट्रांग हो रहा है, उससे आप क्लियर सॉरी क्लियर कर सकते हैं कि आपका जो है स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्गनेस जो है आपका स्ट्रांगली जो है माइंड जो है माइंड पे कितना ये पड़ रहा है, आप कितने स्ट्रांग हो रहा है हो पा रहे हैं मैथ में। आप इस सिर्फ इस मैथ के सेशन को देखकर ही आप बता सकते हैं कि आपका कॉन्सेप्ट कितना क्लियर हो रहा है। तो ये जो है काफ़ी महत्वपूर्ण हो रहा है। मैथ का जो भी सेशन हमने हम अपलोड कर रहे हैं वो आपके एग्जाम के भी उससे काफ़ी महत्वपूर्ण है। जिस तरह आप इसको प्यार से देखिएगा और प्यार से समझिएगा और प्यार से कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट को ऑब्जर्व कीजिएगा तो आई होप आप सक्सेस जरूर होइएगा, इसका एंट्रेंस एग्जाम में रैंक अच्छा जरूर लाइएगा। ये हमारा वादा है और वादा हमेशा हमारा सही होता है। ओके, तो आई होप आप यदि इसको समझ पा रहे होंगे तो आपका माइंड जो है कितना स्ट्रांग बन रहा है वो आप इसको समझ गए होंगे कि आप जो है इस सेशन को देखकर कितना अच्छा महसूस कर रहे हैं मैथ में। आप ये देखिएगा कि हम पहले आप जो है आप पहले कितने क्वेश्चन कर रहे थे और इस सेशन को करने के बाद, सेशन को देखने के बाद कितने क्वेश्चन कर रहे हैं, इससे भी आप अनुमान लगा सकते हैं कि ये जो सेशन आ रहा है आपके लिए ये कितना महत्वपूर्ण है। यानी कि हमारे हिसाब से तो आपके एग्जाम के व्यू से ये सेशन बहुत महत्वपूर्ण है। अब क्या पता आपके व्यू से क्या है हमको नहीं पता, लेकिन ये जो है सब ये प्रीवियस ईयर के प्रश्न है तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम के व्यू से। आपको कोई भी व्यक्ति बताएगा कि आप प्रीवियस ईयर का सिर्फ सेट कर लीजिएगा, सिर्फ कॉन्सेंट्रेट के साथ, सिर्फ ये नहीं कि कान में हेडफोन लगा लिए और घसेट रहे हैं, तो इस तरह जो है नहीं होगा। ओके, तो इस तरह जो है कॉन्सेंट्रेट वगैरह नहीं बन पाता है और आप नहीं क्लियर कर सकते। लेकिन आप कॉन्सेप्ट के साथ और पूरे मतलब एकाग्रता से, एकाग्रता पूर्वक यदि आप उस सेट को मारिएगा, उस सेट को मतलब बनाइएगा, तो आई होप आप जरूर ये कीजिएगा। आप सेट मारिए, अरिहंत का जो बुक है उसका सेट मारिए और प्रीवियस ईयर का ही सेट मारिए, और जो क्वेश्चन में फंस रहा है तो आप हमारा वीडियो निकाल कर देखिए और उसका सॉल्यूशन देखिए कि किस तरह हमने समझाया है, किस तरह वो उसका कॉन्सेप्ट है। अब जो है यही क्वेश्चन जो है मैथ का, तो यही आप इस क्वेश्चन से आप अनुमान लगा सकते हैं कि इसका कॉन्सेप्ट जो है आपके काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन में इसका कॉन्सेप्ट आपको मिल जाएगा और इस तरह का कॉन्सेप्ट से आप इस वर्क एंड टाइम के काफ़ी प्रश्न को बना सकते हैं यदि आप इस क्वेश्चन को सही पूर्वक एकाग्रता से और कॉन्सेंट्रेट होकर देखें हैं तब। तो आई होप आपको ये बातें सारी अच्छी लगी होगी। हमारी जो भी है था हमने अपने दिल की बात को आपके सामने रखा। अब क्या पता आपको अच्छा लगा या नहीं, ये तो हमको पता नहीं। यदि आप कमेंट में बताना चाहते हैं कि हाँ सही लगा सर, तो आई होप आप बता सकते हैं। ओके, तो चलिए आज के इस सेशन में इतना ही रहने देते हैं। मिलेंगे अगले वीडियो में अगले पार्ट टू के साथ। और इसके पहले जो है 2017 का जो है सोशल साइंस का जीके का जो पार्ट है अपलोड नहीं हो पाया है, तो उसको भी अपलोड करेंगे काफ़ी जल्द। ओके, तो आई होप आपको ये पूरा अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो थम्स अप कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन की यानी कि बेल घंटी को टनटना के तब जाइएगा। ओके, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।